New light की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। पिछले लेक्चर में मैंने बताया था कि जो प्राचीन भारत का इतिहास है ये साक्ष्य पर डिपेंड करेगा। केवल प्राचीन भारत नहीं, पूरा इतिहास ही साक्ष्य पर डिपेंड करता है। तो उसके प्राचीन भारत के बारे में हम लोगों को किस तरह से कहानी आगे बढ़ाई जाएगी, किस तरह से कहानी बनाई जाएगी साक्ष्य के बेसिस पे, इतना पढ़ाया था। तो पिछली कहानी को आगे बढ़ाते हुए आगे बढ़ाते हैं। तो साक्ष्य एवं प्रमाणिकता की दृष्टि से इतिहास को तीन भागों में बांटा जा सकता है। प्राग ऐतिहासिक काल, प्री हिस्टोरिक। प्राग ऐतिहासिक काल में मनुष्य पढ़ना जानता था या नहीं, ये नहीं बता सकते, क्योंकि इस समय के साहित्यिक स्रोत नहीं मिले हैं। तो इसलिए हम कैसे बता दें कि मनुष्य पढ़ना जानता था, नहीं बता सकते। तो प्राग ऐतिहासिक काल, प्री हिस्टोरिक पीरियड में मनुष्य पढ़ना लिखना नहीं जानता था, ये मान लिया जाए, क्योंकि कोई साहित्यिक स्रोत ही नहीं मिले हैं। अच्छा, इस काल में जैसे भीमबेटका की गुफाओं की खोज की गई तो वहां चित्रकारी की गई, पेंटिंग है वहां पे, कोई लिपि मिली ही नहीं है। सेकंड है आद्य ऐतिहासिक काल, प्रोटो हिस्टोरिक। इसमें मनुष्य पढ़ना जानता था, लिखना भी जानता था और साहित्यिक स्रोत भी मिले हैं, जिससे ये प्रूफ होता है कि मनुष्य पढ़ना लिखना जानता था। लेकिन उसको हम नहीं पढ़ सकते। हम नहीं पढ़ सकते मतलब जो इतिहासविद हैं वो नहीं पढ़ सकते कि लिपि में किस तरह से पढ़ते थे, क्या था, कौन सी लिपि है, इस तरह से कुछ नहीं। जैसे सिंधु घाटी सभ्यता है तो उसमें लिपि मिली है, चित्र बने हुए हैं, भाव चित्रात्मक, कोई इतिहासविद पढ़ ही नहीं पाया है। ऐतिहासिक काल, हिस्टोरिक, इसमें साहित्यिक स्रोत मिलेंगे, मनुष्य पढ़ना लिखना जानता था ये मानते हैं, और वो किस तरह से पढ़ता था ये हम भी जान सकते हैं, इतिहासविद भी जान सकते हैं।
कहानी को आगे बढ़ाते हैं, चलिए। तो सबसे पहला बानर मानव जो सीधा चला मध्य अफ्रीका में पाया गया, उसको बोलते हैं ऑस्ट्रेलोपिथिकस। इसके बाद आया नियंडरथल। ठीक है, थोड़ा लिख लीजिए, कॉपी पेन उठा लीजिए और थोड़ा नोट करते जाइए। इसके बाद आया होमोसेपियंस। आधुनिक जो मानव है उसको होमोसेपियंस कहते हैं, या आधुनिक मानव का वैज्ञानिक नाम ही होमोसेपियंस है। थोड़ा सा फैक्ट और समझ लीजिए, भारत में मानव प्रजाति। शिवालिक पहाड़ी, यहाँ से मानव खोपड़ी के जीवाश्म मिले। बोरी, ये महाराष्ट्र में, यहाँ से पाषाण उपकरण मिले। हथनौरा नर्मदा घाटी के पास है, यहाँ से मानव खोपड़ी के साक्ष्य मिले। तो सबसे पहला जो अभी बताया कि प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल को हम पढ़ेंगे। प्रागैतिहासिक काल के बारे में, तो इस काल के मनुष्यों ने घटनाओं का लिखित विवरण नहीं रखा, तो इससे माना जा सकता है कि जानते ही नहीं था पढ़ना, मिला ही नहीं है। तो जो मनुष्य का आविर्भाव हुआ, सबसे पहले पृथ्वी पर जो मानव उत्पत्ति हुई, वो उससे पहले अगर आए तो एक कोष के जीव का विकास हुआ। ऐसे समझिए कि जो पृथ्वी की उत्पत्ति कैसे हुई, तो इसके लिए पढ़ेंगे, ज्योग्राफी में पढ़ना होगा बिग बैंग थ्योरी। तो एक विस्फोट हुआ, महाविस्फोट हुआ, पृथ्वी का निर्माण हुआ। पृथ्वी पहले गर्म थी, पानी बरसा, काफी करोड़ों साल लग गए, ठंडी हुई, एक कोश के जीवों का आविर्भाव हुआ। फिर धीरे धीरे एक कोश की बहुकोशीय, धीरे धीरे मनुष्य आया। मनुष्य आया तो सबसे पहले पेड़ों पर रहता था, कंदराओं में रहता था, गुफाओं में रहता था, है ना, जिंगा लाला टाइप का उसका जीवन था। तो प्राग ऐतिहासिक काल में जो कहानी लिखेंगे वो लिखेंगे पाषाण युग, यानी पत्थर के उपकरण जानता था।
जैसे आप कहीं जंगलों में फंसे हुए हैं या पहुंच गए तो वहां जो मिलेगा पत्थर आसानी से मिल जाते हैं, तो उनकी उन्हीं से उपकरण बना लिए। तो प्राग ऐतिहासिक काल को जब पाषाण युग में कैटेगराइज करते हैं तो इसको तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं, पुरापाषाण, मध्यपाषाण और नवपाषाण। अभी पढ़ेंगे धीरे थोड़ा सा। तो इसमें ये बताना चाह रहे हैं हम कि हिमयुग, चित्रकारी और खाद्य संग्राहक, ये विशेषता है पुरापाषाण की। देखिए इसमें कोई इनोवेशन नहीं है, केवल अब मान चला कि गुफाओं में है, जानवर से रक्षा करनी है, आग जला रहा है, फ्री है, बैठा है, क्या करेगा, पेंटिंग बनाना चालू कर दिया। इस तरह से पढ़िए, है ना। अब मान चला उसे भूख लगी तो फल तोड़ दी दिया। इतनी चीजें हैं केवल पुरापाषाण काल में। आप लोग भी रटते रहते हैं कि पुरापाषाण काल में इसका आविष्कार किया, मध्य पाषाण में इसका आविष्कार किया, नवपाषाण में इसका आविष्कार। कुछ नहीं रटना है, थोड़ा कंसेप्चुअल पढ़िए बस। जो इतिहास सब्जेक्ट है उसी को मैं उसी को मैं पढ़ा रहा हूँ, बस एक नए वे में पढ़ा रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं कोई नया इतिहास लिख रहा हूँ, उसी पुराने इतिहास को नए तरीके से आपके सामने पेश कर रहा हूँ इस तरह से। तो पुरापाषाण काल में मनुष्य जिंगा लाला वाली लाइफ जीता था, पेड़ों पर रहता था, गुफाओं में रहता था, जानवरों से अपनी रक्षा करता था। तो इस समय आग की खोज की, गुफाओं में रहा, पड़ा है, चित्रकारी कर दी, खाद्य संग्रह। अच्छा, पेड़ों से नीचे आया, पशुपालन सीखा और शिकार करना सीखा, है ना। कॉन्शियस यानी थोड़ा चेतना टाइप की विकसित हुई, ये आ जाएगा मध्य पाषाण काल में। एग्जाम में कई बार पूछा जाता है पशुपालन किस युग में चालू किया, शिकार, तो इस तरह से ये हो गया मध्य पाषाण काल। धीरे धीरे पढ़ाएंगे इसको कैटेगराइज में भी। और अगर स्थायित्व आ गया यानी मृदभांड, पहिया और धातु, ये खोज की उसने नवपाषाण काल। तो इस काल की जानकारी नॉलेज या पाषाण उपकरणों से मिलती है। तो मनुष्य के जीवन में जब स्थायित्व आया, मृदभांड बनाने लगा, बर्तन, पहिए की खोज की, धातु के बारे में समझा, तो ये पढ़ेंगे, ये पढ़ना होता है नवपाषाण काल में। अच्छा, एक चीज और बताना चाह रहे हैं कि मानव सभ्यता की खोज किस तरह से की जाती है। सपोज आप खुदाई करके इस तरह से करते जा रहे हैं, तो इससे हमें किसी सभ्यता का विस्तार के बारे में पता चलता है कि वो सभ्यता कितने दूर तक है। मान चला यहाँ खोदा आपने अलग चीजें मिली और यहाँ अलग, तो इसका मतलब है अलग अलग सभ्यताएं हैं। अगर आपने यहाँ पे खुदाई की और इधर खुदाई की और दोनों समानता है, तो इससे पता चलता है कि एक ही सभ्यता है। और अगर ऐसा हो कि एक सभ्यता इस देश में और दूसरी दूसरे देश में है, यहाँ पे समानता इसकी बस इसकी यहाँ पे मिल रही है कुछ चीज़ें और इसकी यहाँ पे, तो इससे पता चलेगा विदेश व्यापार, यानी व्यापार करते होंगे ये लोग। टीले की खुदाई अगर हम इस तरह से करेंगे तो हमें क्रम यानी पुरानी जो चीज़ें होंगी जितनी ज़्यादा पुरानी वो नीचे होंगी और जितनी जो नई चीज़ होगी वो ऊपर होगी, है ना। दे, देखा होगा धीरे धीरे टीला बनता जाता है, तो उसको हम खुदाई करेंगे तो पुरानी चीज़ें बिल्कुल नीचे दबी होंगी। अच्छा, एक चीज़ और, बी सी बिफोर क्राइस्ट यानी ईसा मसीह के पूर्व से पहले को हम ईसा पूर्व में पढ़ते हैं और जो करंट है वहां से ए डी में पढ़ते हैं। तो इस संस्कृति को पाषाण संस्कृति कहते हैं। किसको? अभी ये जो पाषाण उपकरणों से जो जानकारी मिलती है इसको पाषाण संस्कृति कहते हैं। अच्छा, क्यों कहते हैं? पत्थर ही सब कुछ है। आग की खोज मनुष्य ने कैसे की? पत्थर की चिंगारी से। अगर शिकार करना है, नुकीला पत्थर बनाया, फेंक के मारा, मर गया। चारों तरफ से घेर लिया, पत्थर मारे, मर गया। इस तरह से तो सब कुछ पत्थर, पाषाण। इसलिए इस संस्कृति को बोलते हैं पाषाण संस्कृति। तो यह काल मनुष्य की सभ्यता का आरंभिक काल माना जा सकता है। इस काल को हम तीन भागों में बांट सकते हैं, ठीक। तो सबसे पहले पुरापाषाण काल, पेलियोलिथिक। अच्छा, इसमें जो टाइम लिखा है दस लाख से, तो हमें टाइम के चक्कर में नहीं पड़ना है, ठीक। टाइम किसी का रटना नहीं है, वो तो इसीलिए क्योंकि किसी भी जो एक काल है तो बिल्कुल ऐसा नहीं है कि इकतीस दिसंबर आज हो गया, इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस और अगले दिन नई सभ्यता का निर्माण हो गया, तो अचानक नहीं होगा। इस कई हजारों साल लगते थे, हजारों साल। तो इस तरह से बिल्कुल कैटेगराइज करके एक्यूरेट तो नहीं पढ़ा जा सकता है। अलग अलग विद्वानों में मतभेद भी रहता है और किसी भी एग्जाम में जहां मतभेद हो तो इस तरह के क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं।
तो मानव जीवन का विकास इसी काल में हुआ। पुरापाषाण काल के जो अवशेष मिलते हैं वो बेलन घाटी मिर्जापुर में है, भीमबेटका भोपाल में है, सोहन घाटी यानी सिंधु नदी एक छोटी सहायक नदी है, यहाँ से मिलते हैं। अभी ये बताया था कि महाराष्ट्र में बोरी नामक स्थान, तो इस तरह से ये पुरापाषाण काल के साक्ष्य मिलते हैं। चलिए, तो इस तरह के साक्ष्य मिलते हैं जिससे पता चलता है कि अफ्रीका की अपेक्षा भारत में मानव बाद में बसे। छोटे मोटे एग्जाम में आता है कि मानव सभ्यता का मानव सभ्यता का पालना किस महाद्वीप को कहते हैं, तो वो कहते हैं अफ्रीका महाद्वीप को। अगर पुरापाषाण काल में आपको पीएचडी करना हो तो इसको तीन पार्ट में कैटेगराइज किया गया, निम्न पुरापाषाण, मध्य पुरापाषाण काल, उच्च पुरापाषाण। किस तरह की माइन्यूट जो डिफरेंस है वो आपको पढ़ना होगा अगर पीएचडी करनी हो तब, अगर नहीं करनी, एग्जाम क्वालिफाई करना है तो इसको छोड़ दो। कई बार होता है कि जो लोग पीएचडी किए होते हैं वो छोटे मोटे एग्जाम को क्रैक नहीं कर पाते, क्योंकि इतने डेप्थ में चले जाते हैं कि पूरा टाइम उसी में ही निकाल देते हैं। तो अभी हमने आपको बता दिया था कि सोन घाटी मध्य प्रदेश में है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। पल्लवरम अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में रॉबर्ट ब्रूस फुट ने हैंड एक्स की, या ऐसे कहिए अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में रॉबर्ट ब्रूस फुट खुदाई कर रहे थे तो उन्हें एक हैंड एक्स मिला। बस यहीं से कहानी चालू, कड़ी से कड़ी जुड़ती गई। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक, अठारह सौ तिरसठ में पल्लवरम में अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में रॉबर्ट ब्रूस फुट ने हैंड एक्स की हैंड एक्स मिला और यहां से कहानी चालू। बहुत ही अगला भीमबेटका रायसेन भोपाल के पास, इसकी खोज की B S Bakadkar V S Bakadkar ने की। इसमें चित्रकारी है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट।
जो चौपानी मंडो है, यहाँ से पूरे पाषाण काल के साक्ष्य मिले। पुरापाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नवपाषाण। ठीक, ये दोनों जो मध्य पाषाण काल है और नवपाषाण काल है, ये पढ़ेंगे अभी आगे। तो इस तरह से अभी हमने कहानी बताई कि पुरापाषाण काल में मनुष्य ने आग की खोज की और पेंटिंग्स बनाई, बस, और पड़ा रहता था किसी पेड़ पर या किसी गुफा में, खुले आसमान में तो मुश्किल है। मध्य पाषाण काल, मीसोलिथिक, तो इस काल में प्रयुक्त होने वाले उपकरण चिकने व छोटे होते थे, अतः इन्हें माइक्रोलिथ कहा जाता था। अच्छा सोचिए, जैसे आप कोई बड़ा पत्थर उठाएंगे तो फोर्स ज़्यादा लगेगा। उस समय जैसे ही थोड़ा टाइम गुजरता है, है ना, ज्यों-ज्यों उसके कॉन्शियस आया या एक तरह से बुद्धि का विकास हुआ तो उसने उसको तोड़ दिया और फेंक के मारा, तो उसमें कम फोर्स भी लगा एक तरह से और जानवर ही मर गया। तो इस तरह से जो मध्य पाषाण काल है इसमें उपकरण चिकने व छोटे बनाए जाने लगे। मध्य पाषाण काल में मानव अस्थि पंजर के कुछ अवशेष सराय नाहर राय तथा मैदहा, ये प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश में जगह है, ये एग्जाम में आ, आ भी चुका है। सराय नाहर राय और महदहा मध्य पाषाण काल के साक्ष्य मिले, ये उत्तर प्रदेश में है। तो ये अभी बताया भी था कि मध्य पाषाण कालीन जीवन शिकार पर निर्भर था, शिकार। तो यहाँ पे मध्य पाषाण काल में पशुपालन के बारे में मनुष्य ने सीखा। तो पशुपालन आदमगढ़ मध्य प्रदेश, यहाँ से गुफा भी मिली है जिससे पता लगा है। गुजरात के लंघनाज और भीलवाड़ा राजस्थान के बागौर से मध्य पाषाण काल के साक्ष्य मिले हैं। तो मध्य पाषाण काल में मनुष्य पशुपालन सीख गया। अच्छा, अभी नवपाषाण काल में बताएंगे, थोड़ा वहां पे भी सीखा, इसको बिल्कुल कैटेगराइज करके नहीं बताया जा सकता है। तो पशु ऐसा नहीं किया जा सकता है कि एकदम सीख गया, यानी अगर हम डिवाइड करके बता दें कि मध्य पाषाण काल में केवल पशुपालन और फिर आगे कुछ नहीं सीखा, तो एक तरह से पशुपालन के बारे में विचार आया, इस तरह से धीरे धीरे चालू हुआ।
नवपाषाण काल, नियोलिथिक। तो अब मानव खाना बदोश जीवन त्याग कर स्थायित्वपूर्ण जीवन की ओर आकर्षित होने लगा। इसमें कृषि करना सीख गया, कुत्ते को पालतू बना दिया, पहिए का आविष्कार कर लिया। ठीक, तो कृषि, पहिए का आविष्कार, पशुपालन, इस चीजों के बारे में जानने लगा। अच्छा, पशुपालन के साक्ष्य वहां से ही मिले हैं। अब कोई कहे गुरुजी गलत पढ़ा रहे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि इन चीजों को बिल्कुल एक्यूरेट करके नहीं किया जा सकता है। काल डिवीजन, तो नवपाषाण काल में चावल की खेती के प्राचीन साक्ष्य लाहौरा देव और कोल्डी हवा इलाहाबाद से मिले हैं। ठीक, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि नवपाषाण काल में चावल की खेती के जो साक्ष्य मिले हैं वो कहाँ से मिले हैं? लाहौरा देव, कोल्डी हवा, इलाहाबाद। ये जो टाइम चल रहा है, जो पढ़ा रहा हूं मैं, इसको कहानी के बारे में नहीं सुनाया जा सकता है। इसमें फैक्ट्स थोड़े थोड़े आपको याद करने पड़ेंगे जो मैं बता रहा हूँ, है ना। उन फैक्ट्स को ज़्यादा फैक्ट्स के चक्कर में मत पड़िए। और इसमें थोड़ा इंटरेस्ट क्रिएट नहीं हो पाता उतना, लेकिन अब एग्ज़ाम क्रैक करना है तो इंटरेस्ट क्रिएट करना पड़ेगा, मजबूरी है आपकी भी और हमारी भी। तो इस तरह से भारतीय उपमहाद्वीप में मेहरगढ़, यहाँ से गेहूं एवं जौ से भी के साक्ष्य मिले हैं इस तरह यहाँ से। तो भारत में है एक जगह चिरांद, बिहार में है ये, से हड्डी के अनेक उपकरण मिले हैं। इसी तरह से नवपाषाण काल स्थल है जो बुर्ज होम और गुफकराल, यहाँ से गर्तावास के साक्ष्य मिले हैं, मृदवांडी मिले हैं, हड्डी के औजार भी मिले हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि गर्तावास के साक्ष्य नवपाषाण काल से संबंधित जो है वो कहाँ से मिले, तो बुर्ज होम कश्मीर में जगह है ये। तो ये लोग न केवल पत्थर के पॉलिशदार औजारों अपितु हड्डी के उपकरणों का भी प्रयोग करते थे। मालिक के साथ कुत्तों को भी दफना दिया जाता था। नौ, इसको थोड़ा रीडिंग करनी है केवल बस। नवपाषाण स्थलों में कर्नाटक में मास्की, बाद में जब आप मौर्य युग पढ़ेंगे तो यहाँ से कुछ मिला था मास्की, क्या मिला था सोचिए, है ना, टाइम आने पे हम बता ही देंगे। ब्रह्मगिरी, हल्लूर, संगनकल्लू, यहाँ से राख का टीला मिला था। ठीक, संगनकल्लू महत्वपूर्ण, ये एग्जाम में एक दो बार आया है। पिकली हल, कोडेकल, ये कर्नाटक में, तमिलनाडु में पय्यमपल्ली, ठीक, इसको भी देख लीजिए। एक जो जगह है मेहरगढ़, मेहरगढ़ से नवपाषाण कालीन स्थल तो मिला ही है, साथ में अभी आप पढ़ेंगे हड़प्पा सभ्यता का ये प्रमुख स्थल था। तो इस तरह से पाषाण काल की समाप्ति के बाद धातुओं के युग का प्रार धातुओं का युग प्रारंभ हुआ। इस युग को बोलते हैं धातु काल। तो पत्थर के पत्थर के जो औजार बनते थे धीरे धीरे धातुओं भी उसमें लगाई जाने लगी। तो अब हम पढ़ेंगे ताम्र पाषाण काल के बारे में, चैलियोलिथिक। तो नवपाषाण युग का अंत होते होते धातुओं का इस्तेमाल शुरू हुआ। धातुओं में सबसे पहले तांबे का प्रयोग हुआ। ये एग्जाम में कई बार आता है कि मनुष्य ने सबसे पहले या मनुष्य को सबसे पहले किस धातु के बारे में जाना, तांबा। तो मनुष्य ने पत्थर और तांबे के औजारों का साथ साथ प्रयोग किया, इसलिए इस काल को ताम्रपाषाण काल कहा जाता है। ठीक है, इसमें मनुष्य ने पत्थर और तांबे का एक तरह से मिक्स किया, मतलब जैसे कोई पत्थर है उस पर नुकीला करने के लिए धातु लगा दी, इस तरह से। अच्छा, कुछ ताम्रपाषाण कालीन संस्कृति मिली है। आहार बानस, बानस नदी भी है राजस्थान में, ठीक, यहाँ एक जगह है गिलुंद, कायथा मध्य प्रदेश से। जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है मालवा संस्कृति। यहाँ पे एक जगह थी नौदा टोली, मिली है खुदाई से, इसकी खोज की थी एच डी सांकलिया ने। ये सबसे बड़ा ग्रामीण स्थल है, ठीक, ये एग्जाम में कई बार आया, नौदा टोली एच डी सांकलिया ने खोज की थी, मालवा संस्कृति से संबंधित। इसी तरह से महाराष्ट्र में संस्कृति थी जोरवे। महाराष्ट्र वाले रीजन में महाराष्ट्र वाले रीजन में जोरवे संस्कृति थी, जिसमें प्रकाश, दाइमाबाद, इनामगांव ये सुप्रसिद्ध सुप्रसिद्ध यानी एक तरह से ज्यादा फेमस थी जोरवे संस्कृति। अभी जब आप हड़प्पा सभ्यता पढ़ेंगे तो हड़प्पा सभ्यता का सबसे दक्षिणतम बिंदु दाइमाबाद होगा। इस तरह से ये जो ताम्रपाषाण कालीन संस्कृति थी, ज्यादा नहीं पढ़ना इसमें, केवल ये थोड़ा मालवा संस्कृति, नौदा टोली, नौदा टोली खोज किसने की, जो सबसे बड़ा ग्रामीण ग्रामीण स्थल था वो नौदा टोली था, जोरवे संस्कृति। बस।
ताम्रपाषाण कालीन संस्कृति काल की दृष्टि से हड़प्पा के बाद होते हुए भी तकनीक तकनीक की दृष्टि से पिछड़ी है, क्योंकि ये संस्कृति झूम कृषि करती थी, पशुपालन और ग्रामीण जीवन पर। और अभी इस लेक्चर के बाद आप पढ़ेंगे हड़प्पा सभ्यता, और उसमें आप देखेंगे कि हड़प्पा सभ्यता उस समय तत्कालीन तत्समय जो भी सभ्यताएं थीं उसमें नगरीय सभ्यता थी। मतलब जिस तरह से ये जो डेवलप सिटीज़ हैं वहाँ पे जिस तरह से नगर नियोजन का जो मैप बनाया जाता है, इतनी फेमस थी कि जो खिड़कियां बाहर खुलेंगी अंदर खुलेंगी, इस तरह से काफ़ी जो कंसेप्ट है नगरों का बसाया जाता है उस समय था नगर नियोजन, यानी नगरीय सभ्यता थी विश्व में। और ये सब ग्रामीण जीवन पर आधारित पिछड़ी तो थी। लौह युगीन संस्कृति, इसमें हम केवल याद रखेंगे केवल और केवल अतरंजी खेड़ा, क्योंकि अतरंजी खेड़ा से लोहे के साक्ष्य मिले थे। महापाषाण मेगालिथ, दक्षिण भारत में देखेंगे कि जो दाह संस्कार या समाधियां होती थी, कब्रगाह होते थे, स्मारक होते थे, उनके चारों ओर जैसे कोई ये है समाधि लगा दिए बड़े बड़े पत्थर इसके चारों तरफ, इस इस तरह की संस्कृति को बोलते थे महापाषाण संस्कृति। ये जो महापाषाण संस्कृति है ये स्पेशली इसका दो लिखा है क्षेत्र दक्षिण भारत, ये दक्षिण भारत वाले क्षेत्र में थी। इसका एरिया महापाषाण संस्कृति का जो एरिया था वो दक्षिण भारत था। तो इस तरह से तो इस तरह से हम लोगों ने आज के लेक्चर में पुरापाषाण, मध्य पाषाण काल, निम्न पाषाण काल के बारे में समझा। आगे की जो क्लास होगी उसमें हड़प्पा सभ्यता होगा, यहाँ से आपका इंटरेस्ट भी क्रिएट होगा और हमें भी बहुत पढ़ाने में इंटरेस्ट आएगा। अब एक्चुअली ये जो सब्जेक्ट है इसको हम पढ़ाना भी हमारी मजबूरी है, आपको भी पढ़ना पड़ेगा। इस तरह से इसमें कुछ फैक्ट्स थे। तो आज का ये जो हमने लेक्चर लिया इस पे इससे संबंधित कुछ क्वेश्चन है। चलिए पेन कॉपी उठाइए, लिखिए। पहला, सब फर्स्ट, मनुष्य ने चित्रकारी करना किस काल में सीखा? पशुपालन करना किस काल में सीखा? मनुष्य ने पहली धातु का प्रयोग किस धातु का किया? पहिए की खोज किस काल में की? आग की खोज किस काल में की? भीमबेटका की गुफाओं की खोज किसने की? भीमबेटका की गुफाएं कहां पर हैं? रॉबर्ट ब्रूस फुट ने हैंडएक्स, जो रॉबर्ट ब्रूस फुट ने को खुदाई में जो हैंडएक्स मिला वो किस स्थल से मिला? पूरे पाषाण काल के साक्ष्य किस स्थल से मिलते हैं? गर्त आवास के साक्ष्य कहां से मिले? नवपाषाण काल में चावल की खेती के साक्ष्य किस स्थल से मिले? लोहे के साक्ष्य किस स्थल से मिले? नौदा टोली की खोज किसने की? और जो महापाषाण काल की जो संस्कृति है वो किस क्षेत्र से मिली? तो पेन कॉपी में आपने लिख लिया होगा, इनके आंसर सोचिए। जो नेक्स्ट लेक्चर में हम मिलेंगे वो हड़प्पा सभ्यता से कहानी स्टार्ट करेंगे। आज के।